25 मार्च 2024 को लगेगा इस साल का पहला चंद्र ग्रहण। चंद्रमा और केतु ये कन्या राशि में एक साथ रहेंगे। बड़ा विशेष चंद्र ग्रहण रहने वाला है। चार ऐसी राशियां हैं जिनके लिए ये चंद्र ग्रहण जो है गेम चेंजर साबित होने वाला है, और दो राशियां ऐसी हैं जिनके लिए ये चंद्र ग्रहण पिछली कितनी ही मुसीबतों से निकालने वाला होने वाला है। सभी बताएंगे इसी वीडियो में, लेकिन उससे पहले जान लीजिए कि इस चंद्र ग्रहण के देश दुनिया पे क्या प्रभाव रहेंगे। ये चंद्र ग्रहण हालांकि भारत में विजिबल नहीं होगा, क्योंकि चंद्र ग्रहण रात को लगता है जब चंद्रमा दिखता है, और भारत के समय अनुसार ये दिन में लगेगा। ये भारत के समय अनुसार सुबह दस बज के करीबन तेईस मिनट से शुरू होगा और ये दोपहर के तीन बज के बारह या तेरह मिनट तक प्रभावी रहेगा। इसमें इसका जो पीक टाइम रहेगा वो करीबन बारह पैंतालीस के करीब रहेगा भारतीय समय अनुसार। ये चंद्र ग्रहण पूरी तरह से अमेरिका में विजिबल होगा, ये यूरोप में भी विजिबल होगा और ऑस्ट्रेलिया है उसका पश्चिमी हिस्सा छोड़ के बाकी सारे ऑस्ट्रेलिया में भी विजिबल रहेगा। इस चंद्र ग्रहण का जो देशों पे प्रभाव है ना, अमेरिका, फ्रांस और रशिया, इनके ऊपर इसका जो प्रभाव है ये बड़ा नेगेटिव सा होने वाला है। ये देश अपनी ही किसी कला कलेश में और ज्यादा फंस सकते हैं। चंद्र ग्रहण का प्रभाव चंद्र ग्रहण से दो महीने बाद तक भी दिखता है। और रही बात भारत की, देखिए किसी देश में ये चंद्र ग्रहण दिखे ना दिखे, आपकी राशियों पे इसका पूरा प्रभाव रहता है, देश दुनिया के घटनाक्रम पे भी इसका पूरा प्रभाव रहता है। भारत के लिए जो स्टेट्स हैं ना, भारत के राज्य, ये आपस में किसी ना किसी बात पे उलझते रहेंगे। ये है इस चंद्र ग्रहण का प्रभाव। तो ये है देश दुनिया का। और अब हम जानेंगे कि आपकी राशि के अनुसार ये चंद्र ग्रहण क्या फल लेके आएगा और आपको अपनी राशि के अनुसार क्या उपाय करने चाहिए। और ये भी इस वीडियो के अंत में जानेंगे कि पर्टिकुलर अगर आपकी कुछ समस्याएं हैं तो उसके लिए ये चंद्र ग्रहण क्या फल लेके आएगा। नमस्कार, मेरा नाम है योगेश शर्मा, स्वागत है आपका happy life with Yogesh Sharma में। इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक विनम्र निवेदन कि अगर अभी तक आपने अपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया सब्सक्राइब जरूर करिएगा और बेल बटन दबाना ना भूलिएगा, क्योंकि आप वीडियो तो देखते हैं लेकिन सब्सक्राइब करना भूल जाते हैं। मेरे लिए ये मोटिवेटिंग नहीं रहता, इसलिए सब्सक्राइब जरूर ही करिएगा। अब बात करते हैं राशियों की, लेकिन इस वीडियो को अंत तक देखिएगा क्योंकि राशियों के अलावा आपकी समस्याओं से भी जुड़ने जा रहे हैं इस चंद्र ग्रहण के वीडियो के द्वारा। मेष यानी Aries राशि, आप लोगों के लिए जो चंद्र ग्रहण है ना, ये आपको एंग्जाइटी दे सकता है। अगले दो तीन महीने ना आप बिल्कुल बुद्धि के तौर पे ब्लॉक रह सकते हैं, मन उदास रह सकता है, और ये चंद्र ग्रहण विशेष तौर पे हेल्थ को हैम्पर कर सकता है। यूरिनरी ट्रैक की कोई ना कोई इंफेक्शन आपको परेशान कर सकती है। तो क्या किया जाए? आपको क्या करना है, चंद्र ग्रहण के दौरान आपको महामृत्युंजय मंत्र जो है कम से कम पांच से दस मिनट तक बिना गिने हुए पढ़ना है, और ये एक ही जगह पे स्थापित होकर पढ़िए। आप अपने ऑफिस में भी होंगे तो भी चलेगा, हालांकि उस दिन शायद होली की छुट्टी होगी तो आप घर पे ही रहेंगे। तो जो मैंने समय बताया ना, दस तेईस से लेकर दोपहर के तीन बारह, इसके बीच में कोई दस मिनट का समय स्पेशली बारह से एक बजे के बीच निकालिएगा। उसमें ओम नमः शिवाय या महामृत्युंजय मंत्र जो आपको उच्चारण करने में ईजी लगे, इसका केवल पांच से दस मिनट जप कर लीजिए। ग्रहण के काल के दौरान जो मंत्रोच्चारण किया जाता है ना, उसका एक सौ आठ गुना अच्छा प्रभाव देखने को मिलता है। तो आपके लिए ये जो है ये बड़ा ही सिद्ध उपाय मैं आपको दे रहा हूं।
अब बात करते हैं वृष यानी Taurus राशि वालों की। आप लोगों के लिए जो चंद्र ग्रहण है ना, ये इसके मायने बड़े विशेष हैं। ये चंद्र ग्रहण आपको आपके जो भी स्किल्स हैं ना, उसके द्वारा बहुत बड़े कार्य सिद्ध करवाने वाला है। अगर आपने पिछले कुछ समय से कुछ चीजें सीख रखी हैं ना, तो बस अब समय आ गया है उन चीजों को अप्लाई करने का। अब समय आ गया है उन चीजों से धन कमाने का, सफलता लेने का। लेकिन क्या करें, जो वृष वाले किसी स्किल में पारंगत नहीं हो पाए हैं, वो भी इस चंद्र ग्रहण से पूरा लाभ ले सकते हैं। इस चंद्र ग्रहण के दौरान आप मां सरस्वती का ऑनलाइन कोई मंत्र ढूंढिए, वो मां सरस्वती के कई मंत्र आपको मिल जाएंगे। उनमें से जो भी मंत्र आपको उच्चारण करने में इजी लगता है ना, ग्रहण काल के दौरान आप उस मंत्र का उच्चारण करिए। स्पेशली 12 से 1 बजे के बीच में करिए। आपका ये उच्चारण जो है ना, मंत्र किया गया, आपके लिए ये मंत्र को सिद्ध करेगा। मां सरस्वती की साक्षात कृपा होगी और आने वाला समय जो है ना, आपके लिए बड़ा ही प्रोडक्टिव रहने वाला है। मिथुन यानी Gemini, चंद्र ग्रहण आप लोगों के लिए घर के अंदर एक डिफरेंस ऑफ ओपिनियन लेके आने वाला है। इस समय के दौरान क्या रहेगा, बिना बात के घर में किसी ना किसी तरह का कलह कलेश का वातावरण बन सकता है और आप लोगों के लिए कोई प्रॉपर्टी का जो लेना बेचना है ना, इस समय में एक पीड़ा का कारण बन सकता है। इसलिए प्रॉपर्टी का कोई भी लेन देन जो है ना, ये चंद्र ग्रहण से लेकर अगले 2 महीने तक थोड़ा ज़्यादा केयरफुली करिए। जो पेपर वर्क है उसमें कोई भी कोताही मत बरतिए और घर के अंदर अगर आर्गुमेंट की स्थिति बने ना, उसको let go करिए, जाने दीजिए, नहीं तो ये स्थिति जो है थोड़ी विकराल हो सकती है। क्या उपाय किया जाए आपके लिए? विशेष उपाय जो है ये भगवान विष्णु से जुड़ा हुआ है। ग्रहण काल के दौरान विष्णु सहस्र नाम आप ऑनलाइन चला दीजिए, उसका केवल श्रवण भर करिए। ये आपके लिए बड़ा ही सिद्ध उपाय है जो इस चंद्र ग्रहण को 100% आपकी फेवर में ही करेगा। अब बात करते हैं कर्क यानी Cancer वालों की। आप लोगों के लिए इस चंद्र ग्रहण के कुछ दुष्प्रभाव हैं, वो हैं कि सिबलिंग्स के साथ, भाइयों बहनों के साथ किसी ना किसी तरह का कोई विवाद का वातावरण बन सकता है। इस समय में आपके जो सोशल कॉन्टैक्ट्स भी हैं ना, वो कुछ इस तरह से टर्न अप होंगे कि बिना बात के आप गलतफहमियों का शिकार होकर मानसिक पीड़ा में रह सकते हैं। हालांकि आपके लिए बहुत गुड न्यूज़ ये चंद्र ग्रहण लेके आ रहा है कि कुछ ऐसी जर्नीज, कुछ ऐसी यात्राएं प्लान होंगी जो आपके लिए बहुत ही बढ़िया रिवार्ड लेके आएंगी। और ये जो रिवार्ड रहेगा ना, ये रिवार्ड केवल 1-2 महीने के लिए नहीं रहेगा, बल्कि बड़े लंबे समय के लिए रहने वाला है। सब चीज़ें सुख शांति से बीतें, उसके लिए आपको क्या करना है, इस चंद्र ग्रहण के दौरान माँ भगवती का मंत्र ओम चामुंडाय नमः या ओम एम ह्रीं क्लीं चामुंडाय विचे या माँ भगवती का कोई भी मंत्र आप ऑनलाइन से चेक करिए, जो उच्चारण में ईजी हो उसको आप कम से कम 10 से 15 मिनट तक एक आसन में घर के पूजा स्थान पे बैठ के जप करिए। इतना भर करना आप लोगों के लिए बहुत ही लाभदायक रहेगा। अब सिंह यानी leo वालों की बात करें तो आप लोगों के लिए थोड़ा सा धन के सितारे वीक हो रहे हैं, बिना बात के धन का खर्चा हो सकता है। और अगर आप इंपल्सिव होके किसी जगह पे निवेश का कोई योग बनाएंगे ना, वो भी आपके लिए घाटे का सौदा हो सकता है। इसलिए शेयर बाजार में निवेश केयरफुली करिए, कमोडिटीज में खेलिए लेकिन बड़े केयरफुली खेलिए। कोई भी बड़ी इन्वेस्टमेंट जो है ना, 10 बार सोच के करिए, दो जगह से सलाह करके करिए, तभी किस्मत आपकी फेवर करेगी।
चंद्र ग्रहण में आपके लिए विशेष उपाय है कि आप तीन तरह का अनाज लीजिए। आप चावल ले लीजिए, आप गेहूं ले लीजिए, दालें ले लीजिए, कोई तीन अनाज ले लीजिए और उनको चंद्र ग्रहण काल के दौरान यानी सुबह 10 बजे से दोपहर के 3 बजे के बीच में किसी भी ज़रूरतमंद को डोनेट करके आइए। बड़ा सरल लेकिन बड़ा ही सटीक उपाय जो बड़ी ही आपकी सहायता करने वाला है। चलिए अब हम बढ़ते हैं कन्या राशि की तरफ यानी virgo राशि की तरफ। भाई आपकी राशि में चंद्र ग्रहण लग रहा है, आपको एंग्जाइटी देगा, आपको ये स्ट्रेस बहुत ज़्यादा देगा। बिना बात के ही आप बड़ा चिड़चिड़ा महसूस कर सकते हैं। आपके जितने भी क्रिएटिव आइडियाज़ हैं ना वो बड़े ही डाउन हो सकते हैं, कुंद हो सकते हैं। आपको लगेगा कि आप अपने रियल सेल्फ में नहीं हैं, जो भी आपका ओरिजिनल पर्सनैलिटी है ना उसका दसवां हिस्सा ही आपको फील होगा। घबराइए मत, एक डेढ़ महीने की बात है, उसके बाद वापस से आप अपनी फॉर्म में आ जाओगे। लेकिन ये जो स्ट्रेस है ना ये तो एक दिन के लिए भी अफोर्डेबल नहीं होता, फिर भी ये चंद्र ग्रहण आपको ये स्ट्रेस डेढ़ दो महीने के लिए दे रहा है। और स्ट्रेस की वजह से कई काम पेंडिंग हो गए, कई कामों में फैसले गलत हो सकते हैं और इवन इसकी वजह से आपकी थोड़ी सी हेल्थ भी डामाडोल हो सकती है। एक सरल उपाय जो इस ग्रहण काल के दौरान आप करिए और फिर देखिए कि ये चंद्र ग्रहण आपको कितना फायदा देके जाता है। आपको क्या करना है, ग्रहण काल के दौरान किसी भी बरगद के पेड़ को आप मीठा दूध चढ़ाइए। लेकिन अगर आप किसी ऐसी जगह पे रहते हैं जहां पे उस समय पे ये करना पॉसिबल नहीं है, तो आपको केवल और केवल महामृत्युंजय मंत्र कम से कम 15 से 20 मिनट तक बिना गिने हुए ध्यान लगा के सिटिंग में पढ़ना है। ये काम आप कर लीजिए, फिर देखिएगा किस तरह से ये चंद्र ग्रहण जो है आपके लिए हेल्पफुल बन जाता है। अब तुला वालों की बात करें, तुला यानी Libra, आप लोगों के लिए धन के आगमन के नए रास्ते खोलने वाला है ये चंद्र ग्रहण। आप लोगों के लिए घर के या प्रॉपर्टी के ऊपर इन्वेस्टमेंट के साधन बनवाने वाला है। और विशेष तौर पे जो तुला वाले लोग बाहर जाना चाहते थे सेटलमेंट के लिए या पढ़ने के लिए, उनके लिए भी उनकी फाइल के मूव होने के आसार बन रहे हैं। यानी ओवरऑल आपके लिए विन विन सिचुएशन बन रही है। एक सरल उपाय, और ये उपाय है कि ग्रहण काल के दौरान आप एक हनुमान चालीसा और एक बजरंग बाण जरूर पढ़िए, और स्पेशली 12 बजे से 1 बजे भारतीय समय अनुसार पढ़ेंगे तो ये आपके लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा फलदायी उपाय साबित होगा। अब वृश्चिक यानी Scorpio वालों की बात करें तो आप लोगों के लिए जो चंद्र ग्रहण है ना, ये आपकी इनकम को बढ़ाने वाला चंद्र ग्रहण आया है, आपके लिए धन आगमन के नए रास्ते खोलने वाला आया है, नए क्लाइंट मिलेंगे, नई मंडी मिलेगी, अपना नया डोमेन आपको मिलेगा धन कमाने के लिहाज से। इसके अलावा इस समय में आपके लिए कुछ प्रॉपर्टी का लेना बेचना भी शामिल हो रहा है और घर के अंदर कोई नया वाहन आने के योग भी बन रहे हैं। आपको एक सरल उपाय करना है जिससे ये चंद्र ग्रहण 100% ही आपकी फेवर में जाएगा। उसके लिए आपको क्या करना है, ग्रहण काल के दौरान आपको 7 हनुमान चालीसा और एक बजरंग बाण का पाठ करना है। और ये ग्रहण काल का जो मैंने समय बताया है उसके दौरान ही करिएगा, फिर देखिएगा कि कितना मेमोरेबल समय बनके ये समय आपके लिए आता है। चलिए अब हम बात करते हैं धनु यानी Sagittarius वालों की। आप लोगों के लिए वर्क प्लेस पे थोड़े से चेंजेस का माहौल बन रहा है। कोई ऐसे आपको काम मिल सकता है जो आप पसंद नहीं करते हैं लेकिन करना पड़े, और विशेष तौर पे कुछ ऐसे क्लाइंट आपको मिल सकते हैं जो आपके लिए थोड़ा सा इरिटेटिंग साबित हो, जिसकी वजह से आप भी अपना आपा खो बैठें और आपके सोशल संबंध खराब हो जाएं।
लेकिन ये समय आपके लिए एक लिहाज से बड़ा फेवरेबल है कि आपको खुद को री इवेल्युएट करने का मौका मिलेगा। आपका पर्सनैलिटी बड़ी ग्रूम करेगी इस चंद्र ग्रहण की वजह से, और ये ग्रूम की हुई पर्सनैलिटी आने वाले समय में आपके लिए सफलता के नए रास्ते खोलने जा रही है। चंद्र ग्रहण काल के दौरान यानी सुबह सवा दस बजे, साढ़े दस बजे से लेकर दोपहर के सवा तीन बजे के दौरान आपने क्या करना है कि आपने कच्चा भोजन, अनाज जिसको बोला जाता है, सात तरह का अनाज लेना है। दालें ले लीजिए, चावल ले लीजिए, आटा ले लीजिए, अनाज खाने वाला जो है कच्चा अनाज किसी भी तरह का सात की संख्या में लीजिए, उसकी क्वांटिटी कोई भी लीजिए, और इसको आप बड़ी श्रद्धा से या तो किसी मंदिर में रखाइए, नहीं तो किसी ज़रूरतमंद को डोनेट कर दीजिए। इतना भर करना आपके लिए इस चंद्र ग्रहण के प्रभाव को बहुत ही हेल्पफुल बनाएगा। अब मकर यानी Capricorn, चंद्र ग्रहण का ये जो समय है ना, आपके लिए मिक्स समय है। एक तरफ से काम कारोबार में बढ़ोतरी, इधर उधर से सराउंडिंग से काफी सहायता मिलने के योग, आपको धन के मामले में काफी ज्यादा सफलता मिलने के योग, पिछले कई रुके हुए काम बनने के योग। लेकिन दिक्कत दो जगह पे आएगी। बिना बात के आपकी इम्यूनिटी वीक रहेगी, चेंजिंग सीजन आपको बीमार कर सकता है, और बिना बात के मन भी चिड़चिड़ा रह सकता है। क्या किया जाए इस चंद्र ग्रहण के दौरान? इस चंद्र ग्रहण के दौरान आपको क्या करना है, लगातार 30 से 40 मिनट तक ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः इस मंत्र का बिना गिने जप करते रहिए। आपने एक बात नोट की होगी, मैं गिनती को प्रेफर क्यों नहीं करता हूं, वो इसलिए कि जब हम नॉर्मली, जब हम अभ्यस्त नहीं होते हैं, गिनती करते हैं ना, तो गिनती सामने आ जाती है, मंत्र और भगवान से कनेक्शन पीछे छूट जाता है। इसलिए अपने और प्रभु के बीच में गिनती को अभी के लिए मत आने दीजिए जब तक कि आप किसी भी जप में बहुत ज़्यादा पारंगत नहीं हो जाते हैं। तो चलिए अब कुंभ यानी Aquarius वालों की बात करें तो ये जो चंद्र ग्रहण है ना, ये आपके लिए थोड़ी सी पीड़ा लेके आ रहा है। किस तरह की पीड़ा लेके आ रहा है कि अपने ही बनाए हुए जाल में आप उलझ सकते हैं। काम को पेंडिंग डालना, सुस्त रहना, आप डिस्ट्रैक्टेड एक्टिविटीज में रहना, ये आपको परेशान कर सकता है। इसलिए यथासंभव मन पे काबू पाइए, अभ्यास करिए, अपनी आदतों पे काबू पाइए, डिसिप्लिन्ड हो जाइए। कुदरत आपका साथ देना चाहती है अगर आप कुदरत का साथ लेना चाहो तो। देखिए, खाना आपके सामने आ गया, उठा के मुंह में तो आप ही को डालना पड़ेगा ना। अगर आप डिस्ट्रैक्टेड रहेंगे तो आपके हाथ आई अपॉर्चुनिटी इस चंद्र ग्रहण की वजह से छूट सकती है। तो आपने क्या करना है, आपने चंद्र ग्रहण काल के दौरान थोड़ी सी चांदी किसी भी धर्म स्थान पे डोनेट करके आनी है। ये आप 25 तारीख को सुबह या शाम किसी भी समय कर सकते हैं, लेकिन उस दिन थोड़ी सी चांदी डोनेट जरूर करके आइए, किसी भी वजन में, किसी भी साइज में, किसी भी तरह से। ये आपके लिए बड़ा ही हेल्पफुल रेमेडी रहने वाली है। तो अब अंत में मीन यानी Pisces राशि वालों की बात करें तो आप लोगों के लिए जो चंद्र ग्रहण है ना, ये जिन लोगों की शादी नहीं हुई है, शादी के योग खोलने वाला समय है। और जिन लोगों के पिछले कई समय से कोई पेरेंटल प्रॉपर्टी के कोई मसले उलझे हुए थे ना, वो भी सुलझने के योग बनेंगे। और विशेष तौर पे इस समय में आपको सरकार की तरफ से या कुछ बड़े इन्फ्लुएंशियल लोगों की सहायता मिलेगी, जिससे आप अपने करियर में काफी आगे जाने का एक समय बना सकते हैं, एक सीन बना सकते हैं।
आपके लिए एक सरल उपाय, चंद्र ग्रहण वाले दिन आपको क्या करना है, पीली दाल जो चने की दाल होती है वो कम से कम 1200 ग्राम लीजिए और किसी भी मंदिर में डोनेट करके आइए। इतना भर उपाय इस चंद्र ग्रहण को करेगा टोटली आपकी फेवर में। तो अब हम बात करते हैं कुछ समस्याओं की। जिन लोगों को कर्जा बहुत बढ़ता जा रहा है, जिन लोगों को धन के उपार्जन में कोई दिक्कत आ रही है, पैसे की बरकत खत्म हो रही है, उन लोगों के लिए इस चंद्र ग्रहण में एक विशेष उपाय है। और ये विशेष उपाय है कि इनको क्या करना है, 11 सूखे नारियल लेके चलते हुए पानी में विसर्जित करके आने हैं। और अगर आप ऐसी जगह पे रहते हैं जहाँ पे रनिंग वाटर नहीं है, तो उस दिन आप क्या करिए, आप गुड़ का जो शक्कर होती है, जैगरी पाउडर, वो लीजिए, कितना जितना इतने क्वांटिटी में आपके पास आ जाए, उसमें सफ़ेद तिल मिक्स करिए और उसको आप किसी पीपल के पेड़ के नीचे स्प्रेड करके आइए। और अगर आप चंद्र केतु के ग्रहण दोष से पीड़ित हैं, आपकी कुंडली में आपको लगता है चंद्र केतु या चंद्र राहु एक साथ हैं, या इवन आप बहुत ज़्यादा स्ट्रेस, एंग्जाइटी या मन के बीमार रहने के शिकार हैं, तो फिर इस चंद्र ग्रहण के दौरान आपके लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी है उपाय करने की। आपने क्या करना है, कॉटन का धागा लेना है सफ़ेद वाला, उसको हल्दी वाले पानी में डुबो के पीला कर लीजिए और इसको किसी भी पीपल के पेड़ के आसपास सात बार बांध के आइए। इतना भर करना, और वो भी साढ़े दस से लेके दोपहर तीन बारह के बीच में, आपके लिए एक चमत्कारिक रेमेडी का काम करेगा। और अंत में हम बात करते हैं उन लोगों की जिनका जीवन मानो एक सीलिंग का शिकार हो गया है, एक लेवल से आगे बढ़ नहीं पा रहा है। जिस लेवल पे काम करना शुरू किया था मोर और लेस उसी लेवल पे जीवन पे काम करते आ रहे हैं, जीवन मानो संघर्ष का ही दूसरा नाम बन चुका है। तो आपको क्या करना है, इस ग्रहण काल के दौरान आपको 21 हनुमान चालीसा और एक बजरंग बाण का पाठ करना है एक ही सिटिंग में। और ये बड़ी विशेष सेटिंग होनी चाहिए, घर के पूजा स्थान पे होनी चाहिए। और आप एक आसन पे बैठिए और साथ में आप लाल रेशमी वस्त्र का एक खाली आसन अपनी दाईं दिशा में रखिए और उसको खाली ही रखिए। और ये जो मैंने आपको प्रयोग बताया है ना, 21 हनुमान चालीसा और एक बजरंग बाण का पाठ, ये ग्रहण काल के दौरान कर लीजिए। ये आपके लिए हनुमान चालीसा को सिद्ध करेगा और फिर विशेष तौर पे ये जो ग्रहण है ना, आपके लिए एक हेल्पफुल समय बन के सामने आएगा। तो दोस्तों, ये थी एक छोटी सी जानकारी कि ये चंद्र ग्रहण आपकी राशि के अनुसार क्या फल देगा और अपनी समस्या के अनुसार आपको इस चंद्र ग्रहण में क्या करना चाहिए जिससे कि आप इस ग्रहण काल का पूरा लाभ ले सकें। तो ये जानकारी यहीं तक। तो चलिए बहुत जल्द मिलते हैं नए टॉपिक नए विषय के साथ। तब तक अपना खूब ध्यान रखिएगा। नमस्ते।